जय माता दी दोस्तों। राहो काल के समय में कोई भी नया और शुकारे ना करें। वरना विग्न आ सकता है। अब बात करते हैं आज के गुडलग की। एकादशी का दिन हैं यानिके रंग भरी एकादशी जिसे हम अमल की एकादशी भी कहते हैं। इस दिन अगर आप धन की समस्या से परेशान हैं तो ऐसे में आज के दिन आपको एक उपाय करना चाहिए। सुभा-सुभा नहा दो कर शिवलिंग के पास जाए। साथ में एक लोटा जल लेकर जाए। और साथ ही में गुलाल, चंदन और बेल पत्र लेकर जाए। तो सबसे पहले आप शिवलिंग पर चंदन लगाईए, फिर बेल पत्र अरपित करें और ओम नमस्शिवाई का जब करते रहें और फिर जल की धारा अरपित करें अब शिवजी से प्रातना करें कि धन संबंदित जो परेशानी है वो दूर हो जाए इस एकादशी का बहुत ही महत्व है चलिए आप बात करते हैं दैनिक राशी फल की तो मेश राशी वालो आज का दिन आपके लिए थोड़ा सा भारी है तो ऐसे में अगर आप कारोबारी हैं तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है क्योंकि आप जादा महनत कर रहे हैं लेकिन आपको सफलता भी मिरेगी लेकिन कहीं न कहीं आपको इस समय पर कोई न कोई चीट कर सकता है ऐसे में आप पैसु के मामले में बहुती साबधान रहें और संभल संभल कर कदम उठाएं अगर कोई नया काम शुरू करना चाह रहे हैं तो उसके लिए आप रुख जाएं किसी भी बड़े प्रोजेक्ट पे अगर आप जाना चाह रहे हैं तो आज की दिन को छोड़ दें वैसे आपके स्वास्ते में भी समस्या दिख रही हैं तो ऐसे में आपके थोड़े से थराफ थोड़े सी चिंता से आपका टेंशन बढ़ रहा है आपको थोड़े से जॉइ परिवार मित्रों की तो दोस्तों पारिवारिक जीवन आपकी दिए चीक है धन के मामलों में यहां पर कोई खास दिकत नहीं है हो सकता है आपको कीमती समान खरी दे और इसे के कारण थोड़ा सा खर्च हो जाए वैसे परिवार में आपके जो बड़े हैं उनके साथ किसी भ का बतंगर ना बन जाए इसलिए थोड़ा साफधान रहें संतुलन में रहें आज किसमत आपके साथ उतनी नहीं है वैसे अगर विवाहिक जीवन की बात करें तो यहां पर शांती कायम रखें चोटी-चोटी बातों का इश्यू मत बनाईए आप शांत रहें वैसे बड़े के लिए दिन अच्छा है और प्रत्यों गिता परिक्षा में सफलता भी मिल रही है और समय भी आपके साथ है नई जौप मिलने के लिए ये दिन बहुत ही अच्छा है और कई दिनों से चली आ रही तमाम परिशानिया विध्धातियों के लिए समाप्त होंगी आज आपके के लिए शुबरंग है लाल और आपका भग्य साथ निभाएगा 65 परतिशत तो ये था मेश राशी बालो के लिए 6 मार्श 2020 का राशी फल इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिस्तेदारों के सा शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नॉटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुं सके धन्यवाद दोस्तों